नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ओटीटी पे अवेलेबल हुई एक मलयालम लैंग्वेज की फिल्म के बारे में जिसका नाम है Madhura Manohara Moham. ये कॉमेडी ड्रामा फिल्म है जहाँ पे इसको देखने के बाद मेरा जो ओपिनियन बनता है उसको मैं अगर आपको बताऊं तो मेरे लिए फिल्म एक डिसअपॉइंटिंग मूवी साबित होती है। ये मूवी देखने के बाद आपको लास्ट में एक क्वेश्चन मार्क ज़रूर से दिमाग में आएगा कि ये मूवी क्यों बनाई है, क्योंकि दोस्तों इस मूवी की एंडिंग ही नहीं है। मतलब ऐसा लग रहा था कि डायरेक्टर ने सोचा है कि यार मुझे एंडिंग पसंद नहीं आ रही है, चलो बीच में से ही कट कर देते हैं, तो फिल्म ऐसे ही अचानक से ख़त्म हो जाती है। तो मूवी बनाने के पीछे का मकसद क्या था वो मैं समझ नहीं पाया हूँ। फिल्म की बेसिक स्टोरी लाइन की बात करें तो एक गांव में एक मिडिल क्लास परिवार रहता है, दो बहनें एक भाई अपने माँ के साथ रहते हैं। उनके पिताजी का निधन हो चुका है। वैसे में जो बड़ी बेटी है मीरा, वो बहुत ही गुणवान है, सुशील है, केयरिंग नेचर की है और सभी लोगों को यही लगता है कि सबसे बढ़िया अगर कोई लड़की है तो वो मीरा ही है। इवन आजू बाजू के लोग भी मीरा की तारीफ करते हैं। वैसे में उसका जो भाई है मनु, वो किसी लड़की से प्यार कर रहा होता है, लेकिन वो शादी करने से पहले ये डिसाइड करता है कि पहले मीरा की शादी हो जाए उसके बाद वो शादी करेगा। वैसे में उसको ये पता चलता है कि मीरा किसी के साथ रिलेशनशिप में है, लेकिन फिर भी वो शादी के लिए मान जाता है। लेकिन ट्विस्ट यहाँ पे ये आता है कि उसे जब ये पता चलता है कि मीरा किसी एक के साथ नहीं मल्टीपल रिलेशनशिप में है, तब वो बहुत ही ज़्यादा आघात पहुंचता है। अब इसके आगे की स्टोरी लाइन क्या होगी ये जानने के लिए आपको पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। अब दोस्तों मूवी शुरुआत में तो बकवास तरीके से ही चल रही थी, मतलब कुछ भी हो रहा था। जो मनु है वो किसी लड़की से प्यार करता है और वहाँ पे उलट सुलट हरकतें करता ही रहता है, तो वो चीज़ें तो मुझे उतनी ज़्यादा पसंद नहीं आ रही थी। लेकिन बीच में जब वो मेन ट्विस्ट आता है, जब उनको पता चलता है कि यार मीरा किसी रिलेशनशिप में है, उसके बाद जब मल्टीपल रिलेशनशिप का उनको पता चलता है तो वो ट्विस्ट भी हमारे लिए बहुत ही नया लगता है। वो जानने की उत्सुकता हमारी बढ़ती है कि यार मीरा जैसी गुणवान लड़की मल्टीपल रिलेशनशिप में क्यों है, वो भी एक ही समय पे, वो सभी लोगों को धोखा क्यों दे रही है। तो ये सवाल हमारे मन में रहता है। लेकिन एंडिंग में क्या हो रहा है, उसकी शादी हो जाती है और वहां पे फिल्म खत्म हो जाती है। तो यार मैं पूरी फिल्म देखते मतलब सोच में पड़ गया कि मूवी बनाने का मकसद क्या था, जो मीरा है वो चार रिलेशनशिप में क्यों है, इसके पीछे का रीज़न क्या है, क्या मीरा को रिलेशनशिप में रहना पसंद है या फिर वो मजाक कर रही थी, कुछ तो बताओ। लेकिन फिल्म में ऐसा कुछ भी नहीं बताया गया। बस मीरा तो सभी के साथ खुश है, सभी को धोखा दे रही है और लास्ट में शादी भी कर दे रही है, लेकिन इसके पीछे का रीज़न कहीं पे भी नहीं बताया गया। इवन कोई सिंबॉलिक तरीके से या फिर डायरेक्टर ने कुछ बताया हो, कुछ भी नहीं। मुझे तो पर्सनली ऐसा ही लगता है कि डायरेक्टर ने एंडिंग काट दी है और बीच की जो मूवी है वो हमको दिखा दी है कि भाई आपको जो समझना है समझ लो। तो मूवी इस तरीके से ख़त्म हो जाती है। बाकी फर्स्ट हाफ तो पूरे का पूरा बोरिंग था ही, और एंडिंग ना मिलने की वजह से सेकंड हाफ भी बोरिंग ही लगता है। मुझे तो मूवी में पर्सनली कुछ भी ऐसा नया या फिर अच्छा पसंद नहीं आया। जो ट्विस्ट था वो बढ़िया था, लेकिन उसकी एंडिंग दिखा दे तभी उस ट्विस्ट का मज़ा आता। बाकी फिल्म में देखने लायक कुछ भी नहीं था। इस मूवी में लव जिहाद जैसे सीरियस मैटर का भी मजाक उड़ाया गया है। मतलब इनको ऐसा ही लग रहा है कि लव जिहाद जैसा कुछ भी नहीं होता। अब मूवी में उनको क्या ही पता कि जिस पे बीतती है उन वही जानता है कि लव जिहाद जैसा सीरियस मैटर कितना भयावह है। आज के टाइम पे तो वो कितना ज़्यादा बढ़ रहा है, लेकिन ये लोग लव जिहाद जैसे सीरियस मैटर को एक मजाक के अंदाज में ले रहे हैं और पूरी तरीके से यही दिखा रहे हैं कि लव जिहाद जैसा कुछ नहीं होता। ये लोग प्रेम के खिलाफ है, ये लोग यही बताना चाहते हैं। लेकिन जो लोग सच्चाई जानते हैं उनको पता ही होता है कि ये बहुत ही सीरियस मैटर है, लेकिन ये लोग कभी उनको नहीं पूछते जो इसका भोग बन चुकी है। ये लोग बस अपना ही एजेंडा पुश करने में लगे हुए हैं। लेकिन फिर भी वो ज़्यादा नहीं था, लेकिन सच में वो दिखने लायक भी नहीं था। ये मूवी की लेंथ ऑलमोस्ट दो घंटे की है, लेकिन इसकी एंडिंग जिस प्रकार से खराब की है, इसको देखने का मजा किरकिरा हो जाता है। फिर भी अगर आपको ये मूवी देखनी है तो ये एच आर ओ टी टी नाम के ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है और ये हिंदी लैंग्वेज में भी उपलब्ध है, तो आप चाहो तो देख सकते हो। बाकी मैं तो ये आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा। मैं इस मूवी को दूंगा one out of ten stars. आपको रिव्यू कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा, और अगर रिव्यू अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए फिर मिलते हैं। जय श्री राम।